जय हिंद, वंदे मातरम दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का आज के बेहतरीन सेशन में। कैसे दोस्तों, उम्मीद करता हूँ बहुत ही अच्छे होंगे और अपने एग्जाम की तैयारी बहुत ही अच्छे से कर रहे होंगे। तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। तो देख सकते हैं दोस्तों आज का पहला क्वेश्चन,
घोटुल की महिला नेता को किस नाम से पुकारा जाता है? यहाँ पे घोटुल शब्द आया है दोस्तों, यह एक युवा गृह है। तो महिला नेता को किस नाम से पुकारा जाता है ये आपको बताना है। ऑप्शन दिए हुए हैं, जल्दी से अपना आंसर टिक करें। जी दोस्तों, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा बी, बेलोसा। यहाँ पे ध्यान देंगे दोस्तों, महिला नेता को पूछा गया है, ठीक है। अगर हम पुरुष नेता की बात करें तो क्या बोला जाता है? सिरेदार, ठीक है, ये आपको याद रखना है पुरुष नेता की बात करें तो, ठीक है। अगर हम नॉर्मल की बात करें तो नॉर्मल को क्या बोला जाता है? मोटियारिन, ठीक है दोस्तों। जो वहाँ पे लड़कियाँ होती है उसे मोटियारिन बोला जाता है और उसी प्रकार से लड़कों को चेलिक बोला जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे चार ऑप्शन है, चारों को मैंने वर्णन कर दिया है। नॉर्मल पुरुष या लड़के को क्या कहा जाता है? चेलिक कहा जाता है। और उसी प्रकार से लड़की को क्या कहा जाता है? मोटियारिन, ठीक है। अगर प्रमुख को पूछा जाता है तो लड़की को बेलोसा कहा जाता है और लड़कों को सिरेदार कहा जाता है। क्लियर है? नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, डोंडी लोहारा का किसान आंदोलन कब हुआ? कौन से समय में हुआ है दोस्तों? ऑप्शन दिए हुए हैं, फटाफट अपना आंसर टिक करें। जी दोस्तों, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ए, उन्नीस सौ सैंतीस ईस्वी में। यहाँ पे ध्यान देंगे दोस्तों, उन्नीस सौ सैंतीस से लेके उन्नीस सौ उनचालीस तक, ठीक है। ये समय आपको याद रखना है। अगर आपसे नेतृत्वकर्ता पूछा जाता है तो तीन नाम आपको याद रखना है। कौन कौन सा नाम है? नरसिंह, ठीक है दोस्तों, ये आपको नाम याद रखना है, नरसिंह प्रसाद अग्रवाल। दूसरा क्या है? सरयू, सरयू प्रसाद अग्रवाल, ठीक है। और तीसरा क्या है? रत्ना, ये नाम आप लोगों ने सुने होंगे, रत्नाकर झा, ठीक है दोस्तों। ये तीन नाम है, नेतृत्वकर्ता अगर पूछा जाता है तो ये तीनों नाम आपको याद होना चाहिए, नरसिंह प्रसाद अग्रवाल, सरयू प्रसाद अग्रवाल और रत्नाकर झा, ठीक है दोस्तों। समय क्या है? उन्नीस सौ सैंतीस से उन्नीस सौ उनचालीस तक। क्लियर है? अगला क्वेश्चन देखिए, छत्तीसगढ़ी शब्दकोश शब्द सागर के संपादक कौन है? कौन है दोस्तों? यहाँ पे नाम दिए हुए हैं, कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? जी दोस्तों, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ए, पुनीत गुरुवंश। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, इस राज्य की सरकार द्वारा निम्नलिखित में से किस साहित्यिक व्यक्ति का नाम पर शोधपीठ की स्थापना की गई है? किसके नाम पे की गई है दोस्तों? जी दोस्तों, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा डी, पदुमलाल पुन्नालाल बख्शी। अगर कहाँ पे स्थापना की गई है ये अगर पूछा जाता है तो आपको याद रखना है दोस्तों रविशंकर, ठीक है, रविशंकर विश्वविद्यालय कहाँ है? रायपुर में। ये नाम आपको याद रखना है, पंडित रविशंकर विश्वविद्यालय रायपुर, ठीक है। किसके नाम पे? पदुमलाल पुन्नालाल बख्शी के नाम पे। क्लियर है? नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, किस जनजाति में विवाहित महिलाएं सफ़ेद साड़ी पहनती हैं? कौन सी जनजाति है दोस्तों? ऑप्शन दिए हुए हैं, जल्दी से अपना आंसर टिक करें। समय कम लगेगा तो वीडियो को पॉज कर सकते हैं। किसी भी क्वेश्चन का आंसर अगर आप पहले से जानते हैं तो साथ ही साथ हमें कमेंट कर सकते हैं। जी दोस्तों, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा डी, भुजिया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से किस रूप में इस राज्य के पंडित बुद्धादित्य मुखर्जी अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर जाने जाते हैं? किस रूप में जाने जाते हैं दोस्तों? यहाँ पे ऑप्शन दिए हुए हैं, बांसुरी वादक है, हारमोनियम है, तबला वादक है या फिर सितार वादक है। कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? जी दोस्तों, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा डी, सितार वादक। अगला क्वेश्चन देखिए, इस राज्य के पूनाराम निषाद का संबंध निम्न में से किससे है? यहाँ पे देखेंगे दोस्तों तो क्षेत्र पूछा गया है, ठीक है। अभी आप पटवारी के एग्जाम में देखे होंगे, वहाँ भी आपको क्षेत्र से संबंधित क्वेश्चन पूछे गए थे। ऑप्शन दिए हुए दोस्तों, जल्दी से अपना आंसर टिक करें। जी दोस्तों, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा बी, संगीत। यहाँ पे ध्यान देंगे दोस्तों पंडवानी, ठीक है। अगर पंडवानी के अंदर और पूछा जाता है कौन सा शैली का है तो आपको याद रखना है वेदमती, वेदमती शैली, ठीक है दोस्तों। इतना आपको आना चाहिए, इससे बाहर का क्वेश्चन नहीं बनेगा। तो इस क्वेश्चन में बस इतना ही। बढ़ते अगले क्वेश्चन की तरफ। कोरवा जनजाति में मृत संस्कार को क्या कहा जाता है? क्या कहा जाता है दोस्तों? ऑप्शन दिए हुए हैं, फटाफट अपना आंसर टिक करें। जी दोस्तों, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा डी, नवाघानी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, कमार जनजाति का निवास स्थान छत्तीसगढ़ के किस जिले में स्थित है? कौन से जिले है दोस्तों? कवर्धा है, बस्तर है, कांकेर है या फिर गरियाबंद है? जी दोस्तों, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा डी, गरियाबंद। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, दसवें नंबर क्वेश्चन है, पत्रकारिता क्षेत्र के लिए इस राज्य द्वारा निम्नलिखित में से किस सम्मान की स्थापना की गई है या कौन सा पुरस्कार दिया जाता है? ऑप्शन दिए हुए दोस्तों, जल्दी से अपना आंसर टिक करें। जी दोस्तों, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ए, चंदूलाल चंद्राकर सम्मान। 2021 में यह सम्मान किनको दिया गया है ये आप लोग को डिटेल से कमेंट करना है। अगर आपको नहीं पता है तो इसके रिगार्डिंग मैंने सेपरेट वीडियो अपलोड किए हैं, ऊपर आई बटन में लिंक दे दूंगा, यहाँ से आप लोग जाकर देख सकते हैं। कहाँ पे दोस्तों? यहाँ पे, ठीक है, यहाँ पे फ्लैश हो रहा होगा, यहाँ से आप लोग क्लिक करके देख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, सुरेंद्र दुबे को निम्नलिखित में से कौन सा पुरस्कार प्रदान किया गया है? कौन सा पुरस्कार है दोस्तों? जी दोस्तों, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ए, पद्मश्री। अगर समय पूछा जाता है दोस्तों तो आपको याद रखना है 2010, ठीक है, कब मिला है? 2010 को। क्लियर है? नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, टाइगर किट के रूप में विख्यात चेदरू किस जिले से संबंधित है? कौन सा जिला है दोस्तों? दंतेवाड़ा है, बस्तर है, नारायणपुर है या फिर बीजापुर है? समय कम है, जल्दी से अपना आंसर टिक करें। जी दोस्तों, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा सी, नारायणपुर। अगला क्वेश्चन देखिए, गंगा दशहरा हिंदू पंचांग के अनुसार किस माह और तिथि में मनाया जाता है? कौन से माह में मनाया जाता है दोस्तों? यहाँ पे हिंदी माह दिया गया है, जल्दी से अपना आंसर टिक करें।
जी दोस्तों, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ए, जेठ शुक्ल दशमी को। कौन से जिले में ज़्यादा प्रचलित है दोस्तों? कोरिया जिले में। ठीक है, ये आपको याद रखना है, इंपॉर्टेंट है। बढ़ते अगले क्वेश्चन की तरफ। छत्तीसगढ़ राज्य का कजरी त्यौहार खाली स्थान की शुरुआत को इंगित करता है। ये भी क्वेश्चन बहुत ही अच्छा है दोस्तों, ऑप्शन यहाँ पे दिए हुए हैं, जल्दी से अपना आंसर टिक करें। जी दोस्तों, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा सी, गेहूं और जौ के लिए बुआई का मौसम। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, जाजल देव महोत्सव किस स्थान पर आयोजित होता है? कौन सा स्थान है दोस्तों? ऑप्शन दिए हुए हैं, जल्दी से अपना आंसर टिक करें। आप लोग को जो फेमस मेला होता है या महोत्सव होता है उसको आपको याद रखना है, यहाँ से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। अगर आप इसी प्रकार का और वीडियो देखना चाहते हैं तो प्लेलिस्ट विजिट करें, छत्तीसगढ़ सामान्य ज्ञान एमसीक्यूज। आप यहाँ से डायरेक्टली जा सकते हैं, यहाँ पे मैं प्लेलिस्ट का लिंक दे दूँगा, यहाँ पे आप क्लिक करके सभी वीडियो को एक साथ देख सकते हैं। तो जल्दी से अपना आंसर टिक करें। जी दोस्तों, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा सी, जांजगीर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, छत्तीसगढ़ के किस खिलाड़ी ने भारतीय हॉकी टीम की कप्तानी की है? कौन है दोस्तों? यहाँ पे नाम दिए हुए हैं, जल्दी से अपना आंसर टिक करें। जी दोस्तों, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ए, सबा अंजुम। अगला क्वेश्चन देखिए, किस अभिलेख में उल्लेखित है कि समुद्रगुप्त ने दक्षिण पंथ अभियान के दौरान कौशल के राजा महेंद्र को पराजित किया था? यहाँ पे आपका एक क्वेश्चन कंप्लीट हो जाता है दोस्तों। अगर राजा का नाम पूछा जाता है तो आपको याद रखना है महेंद्र। ठीक है, तो ऑप्शन दिए हुए दोस्तों, कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? जी दोस्तों, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ए, प्रयाग प्रशस्ति। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, मुख्यमंत्री हाट बाजार क्लिनिक योजना का शुभारंभ छत्तीसगढ़ में कब किया गया? प्रीवियस में हमने एक क्वेश्चन इसी प्रकार का देखे थे। यहाँ पे ऑप्शन दिए हुए दोस्तों, जल्दी से अपना आंसर टिक करें। जी दोस्तों, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा बी, 2 अक्टूबर 2019। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से कौन सी आदिवासी भाषा बोली तेलुगु से बहुत प्रभावित है? कौन सा है दोस्तों? ऑप्शन दिए हुए हैं, जल्दी से अपना आंसर टिक करें। जी दोस्तों, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा सी, डोरली। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, बीसवें नंबर क्वेश्चन है, कुरुसपाल शिलालेख में किस राजा के बारे में जानकारी मिलती है? कौन से राजा है दोस्तों? जी दोस्तों, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा सी, सोमेश्वर प्रथम। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, छत्तीसगढ़ की बायसन हार्न माड़िया जनजाति द्वारा बोले जाने वाली मुख्य विशिष्ट भाषा है, कौन सा है दोस्तों? जी दोस्तों, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा डी, डंडामी मारिया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, मेघदूत में वर्णित रामगिरी छत्तीसगढ़ के किस जिले में है? कौन से जिले है दोस्तों? यहाँ पे नाम दिए हुए हैं, दंतेवाड़ा है, जशपुर है, सरगुजा है या फिर जांजगीर चांपा है।
जी दोस्तों, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा सी, सरगुजा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, 1971 में प्रसिद्ध चंदैनी गोंदा की स्थापना किसने की, किसके द्वारा की गई है दोस्तों? जी दोस्तों, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा D, Dau Ramchandra Deshmukh. Next question देखिए, हर साल शिवरीनारायण मेला कब आयोजित किया जाता है? यहाँ पे हिंदी माह दिया गया है दोस्तों, हिंदी माह ही दिया जाता है। कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? जी दोस्तों, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा सी, माघ पूर्णिमा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, पंडित मुकुटधर पांडे कृत कौन सी कविता छायावादी काव्य धारा की प्रथम कविता मानी जाती है? बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है दोस्तों, इस क्वेश्चन को मैंने कल के वीडियो में डिटेल से डिस्कस किया था। ये क्वेश्चन आप लोगों के लिए है दोस्तों, इसका आंसर आप लोग को डिटेल से कमेंट बॉक्स में देना है। अगर आपने कल का वीडियो देखे होंगे तो इसका आंसर आप आसानी से दे सकते हैं। तो आज के वीडियो में बस इतना ही। वीडियो के रिगार्डिंग कोई भी क्वेश्चन है या डाउट है तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं, आपका कमेंट का इंतजार रहेगा। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, जब तक खुश रहे दूसरों को भी खुश रखें। जय हिंद।